इस वीडियो में इस वीडियो में में एक्सप्लेंड करने जा रहू हूं अर इनक्रीमेंटल मॉडल से रिलेटेट एच एड जिए एड फैक्ट जो है वह भो हम इस वीडियो में Inteen के डिसक्ट करेंगे। तो चाहें आप competitive exam के लिए prepare कर रहे हो, college university exam के लिए या फिर interviews के लिए कहीं भी आप से पूछ लेना, तो यह points more than sufficient है, तो guys, फटा फट से वीडियो को like कर दे, चैनल को subscribe करें, अगर अभी तक आपने नहीं किया, और अगर कर भी दिया, तो और devices से भी subscribe करवा सकते हो, शेयर करके करवा सकते हो, क्योंकि subscribers बहुत ज़्यादा जरूरी है, तो चलिए start करते है, incremental model, incremental का मतलब क्या है, कि module by module development हम कर रहे है, मतलब एक बार में सारा development की बजाए, पहले एक module बनाया, उस module के बाद हमने दूसरा module बनाया, जो कि incremental है, मतलब कहने का, कि जैसे हमने एक छोटा सा module पहले बनाया, उसके बाद हमने उस module के अंदर ये एक और module अड़ कर दिया, then उसी के अंदर हमने एक और module अड़ कर दिया, तो incremental module इसको हम बोलते हैं, incremental model इसलिए बोलते हैं, तो अगर कोई बड़ा project है, it is specially for the large projects, तो अगर कोई बड़ा project है, जैसे simple से example लेता हूँ, real life LMS, learning management system, या आपकी college, university का जैसे learning management system होगा, तो आपको देखो, वहाँ पे student का एक अलग से module हो गया, teachers का अलग से module हो गया, dean, hood का अलग से module हो गया, attendance के लिए अलग से module हो गया, कोई cultural, वहाँ पे कोई भी इस तरीके का कोई अगर cell है, placement cell है, तो उनका अलग से module होगा, तो कहने का मतलब क्या है, कि मैंने एक बार में पूरी development नहीं की, मैंने सबसे पहले attendance का module बनवा लिया, कि यार, attendance मैं online ले सकूँ, student online अपनी attendance देख सके, पहले वो बना लिया, उसके बाद मुझे लगा कि हाँ यह module बिल्कूल सही है, फिर हम teachers की attendance online ले सकते हैं, देख सकते हैं, फिर हमने uploading करना स्टार्ट कर दिया, material की यहाँ ठीक है, teacher material upload कर सकता है, student उस material को देख सकते हैं, तो कहने का मतलब क्या है, एक बार में पूरा software बनाने की बजाए, आप उसको module by module जो है वो development कर रहे हो, तो यह देखो, सबसे पहला phase यहाँ पर आ जाता है, requirement, requirement and specification वाला जो phase है, वो phase आपको सबसे पहले lock करना पड़ेगा, lock का मतलब क्या है, whatever requirements वो आप note कर लो, whatever specification, each and everything आप properly note कर लो, SRS document यहाँ पर बन जाएगा, SRS document बनने के बाद, you have started the development, तो पहले आपने build 1, build 1 मतलब पहले module 1 बनाया, उसमें आपने सबसे पहले वही designing की, development की, देन उसके बाद testing आ जाती है, और फिर उसको implement किया, maintain किया, finally फिर build number 2, मतलब module number 2 पे जाओगे, 3 पे जाओगे 4, तो इस तरीके से आप module by module क्या कर रहे हो, development कर रहे हो, तो अगर आप, आपके mind में अब आगे होंगे, कि what are the advantages, what are the disadvantages, तो अगर हम इसके points की बात करें, तो देखो वही, जो मैं बार बार बोल रहा हूँ, module by module, then customer interaction maximum है, customer की देखो, यहाँ पे आप module 1 दे रहे हो, module आपने 1 दे दिया customer को, customer उस module को use कर रहे है, उसको use करते करते, उसको पता लग गया, कि here क्या changes मुझे next वाले में चाहिए, क्या मैं add कर वाँ, क्या मैं remove कर वाँ, तो यहाँ पे customer की interaction maximum है, तो error के chances आपके कम से कम होंगे, तो यह major development है, major advantage है, दूसरा important point यहाँ पे क्या आजाता है, आपको कोई software मिला, अब आपको एक बार में पूरा बनाना है, तो आपको cost भी एक बार में लगानी पड़ेगी, company को भी एक बार में cost लगानी पड़ेगी, manpower पूरी लगानी पड़ेगी, और customer से भी आपने सारा पैसा ले लिया, नहीं, हम क्या कर रहे हैं, कि ठीक है, एर module 1 बना रहे हैं, आपको एक time duration दे दिया, इतने time में module 1 दे दे देंगे, उससे हमने, उससे mount का, cost wise भी, अगर आब बात करो, manpower भी आपको एक दम से ज़्यादा लगाने की जूरत नहीं है, तो ये एक advantage यहाँ भी बन जाता है, then large projects के लिए सबसे ज़्यादा important है, ये web applications है, या फिर कोई product based companies हैं, उन्होंने कोई product launch करना है, तो एक बार में सारा करने की बजाए, it is also beneficial for the early release product demand, मलब कोई product की demand आ रही है early, मलब कि उसको जल्दी से जल्दी release करो, तो सारा अगर मैं एक बार में नहीं कर सकता, तो मैं उसका कुछ portion, कुछ part जो है, वो मैं early release कर सकता हूँ, तो इसलिए ये model एक तरह से, क्यों मैं बोल रहा हूँ, web application के लिए Android, या फिर आपकी mobile application के लिए क्यों बैटर है, क्योंकि आपने देखा है, mobile application आप install करते हो, या web application करते हो, तो उसमें क्या होता है, time by time क्या आते रहते हैं, updatesions आते रहते हैं, especially for the mobile application Android में, आपने कोई application डाउनलोड की, आज उसको use कर रहे हो, तो आपको कुछ time बाद मेने के अंदर, उसका क्या आ जाता है, एक updatesion आ जाता है, तो आप update करोगे, तो नई features include हो जाएंगे, फिर आप update करोगे 2 मेने बाद, फिर नई features include हो जाएंगे, तो कहने का मतलब कहा है, कि they are trying to maintain each and everything, in a step by step manner, तो ये एक advantage है, then flexible to the change, बाकी के point तो आपके दिमाग में अभी आई गे होंगे, जितनी मर्जी कहानी बना लो अब तो, कि flexible changes के लिए, obviously एक बार में थोड़ी ना कर रहे हैं, पहले module 1 बनाया, तो उसमें अगर कोई भी changes करने हैं, तो हम वो भी changes कर सकते हैं, ऐसा तो है नहीं कि पूरा product implement करने के बाद maintain कर रहे हैं, फिर हम errors को find out कर रहे हैं, नहीं, customer की interaction है, वो भी properly देख रहे हैं कि कोई error तो नहीं है, और user b testing phase में भी हम बार बार चेक कर रहे हैं, तो कहीं न कहीं यहां पर flexibility बन जाती है, whatever changes you want to do, तो यह major points are related to the incremental model, Thank you.